हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल Study Adda में। तो फ्रेंड, आज हम लेकर आए हैं पशुधन प्रसार अधिकारी की अपनी सीरीज़ का पार्ट थर्ड। तो हमने अपनी पहली सीरीज़ की कुछ वीडियो अपलोड की हैं। तो फ्रेंड, उसमें आप लोगों का बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। तो ये सीरीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है। तो फ्रेंड, इसी तरह की तरह की ये सीरीज़ हमारी आगे बढ़ती रहेगी। तो फ्रेंड, जो लोग इस चैनल पर न्यू हैं वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में बने घंटे के बटन को ज़रूर दबा दें। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं एक बार वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों को शेयर कर दें। फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। तो ये रेज बनाने हेतु चारे की फसल में कितनी नमी उपयुक्त रहती है?
साइला हमारा पहला।
तो फ्रेंड, जब हम कभी भी चारे की फसल का जो साइलेज बनाते हैं तो उस समय उस फसल में कितनी नमी उपयुक्त रहती है, तो यही बताना है हमको। तो फ्रेंड, इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सत्तर परसेंट, यानी कि उस समय चारे में जो नमी होती है वो होती है सत्तर परसेंट। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाकी इसका ऑप्शन नीचे हम चेक करते हैं फ्रेंड, वो है सत्तर परसेंट। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बरसीम से अच्छी साइलेज नहीं बन पाती क्योंकि इसमें क्योंकि इसमें शर्करा क्या होती है? क्या इसमें शर्करा नहीं होती है? शर्करा दस परसेंट से अधिक होती है, शर्करा दस परसेंट से कम होती है, या उपयुक्त में से कोई संबंध नहीं। तो फ्रेंड, इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है कि जो शर्करा होती है वो दस परसेंट से अधिक होती है। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हे बनाने हेतु फसल काटने की उपयुक्त अवस्था है। कि जब हम कभी फसल का हे बनाते हैं तो फसल की कौन सी अवस्था होती है जिस समय हम उसको हे बनाने के लिए काट देते हैं। तो फ्रेंड, इसका जो, जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा पुष्पन अवस्था है कि जब फ्लोवरिंग स्टेज होती है फसल की तब हम उसको हे बनाने के लिए काट देते हैं। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नाइट्रोजन विहीन निष्कर्ष यानी कि एन एफ ई निम्न में से किसका पर्यायवाची है? ऑप्शन है पाच्य वसा, पाच्य रेशा, घुलनशील कार्बोहाइड्रेट या अघुलनशील कार्बोहाइड्रेट। तो फ्रेंड, इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि घुलनशील कार्बोहाइड्रेट। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि गेहूं के भूसे में पाच्य प्रोटीन की मात्रा होती है। तो गेहूं के भूसे में जो पाच्य प्रोटीन की मात्रा होती है वो कितनी होती है फ्रेंड? वो होती है zero percent, five percent, eight percent, बारह परसेंट या फिर कितनी होती है फ्रेंड? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जीरो परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि लूसर्न के चारे में कच्ची प्रोटीन पाई जाती है। लूसर्न का जो चारा होता है उसमें कच्ची प्रोटीन की मात्रा कितने परसेंट पाई जाती है? दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, अट्ठारह परसेंट या फिर बीस परसेंट। तो फ्रेंड, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दस परसेंट की उसमें दस परसेंट प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा कि हे में नमी की अधिकतम मात्रा होनी चाहिए। हे में नमी की कितनी अधिकतम मात्रा होनी चाहिए? पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट। तो फ्रेंड, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह परसेंट की चारे में नमी की मात्रा पंद्रह परसेंट होनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड, साइलेज बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फसल है।
तो नेक्स्ट
तो फ्रेंड जो साइलेज बनाने के लिए सबसे अच्छी फसल होती है उसका नाम क्या है? बरसीम, मक्का, बाजरा या फिर नेपियर घास। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मक्का की साइलेज बनाने के लिए मक्का एक सबसे उपयुक्त फसल होती है। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अच्छी साइलेज का पीएच होना चाहिए। तो फ्रेंड अच्छी साइलेज का जो पीएच मान होना चाहिए वो कितना होना चाहिए? चार दशमलव दो से चार दशमलव पाँच के बीच में, चार दशमलव पाँच से पाँच के बीच में, पाँच से पाँच दशमलव पाँच के बीच में, या फिर पाँच दशमलव पाँच से छः के बीच में। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार दशमलव दो से लेकर चार दशमलव पाँच के बीच में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
हैं फ्रेंड हमारा।
तो नेक्स्ट, निम्न में से एक का उपयोग बिना जुआली करने वाला पशु नहीं कर सकता, लेकिन जुआली करने वाला पशु कर सकता है, वह है कि नीचे जो ऑप्शन दिए हैं उनमें से एक ऐसा है जिसको जुआली करने वाला पशु कर सकता है उपयोग, परंतु बिना जुआली करने वाला पशु नहीं कर सकता। ठीक है फ्रेंड, तो उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा यूरिया। ठीक है फ्रेंड, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा, वह आहार जो पशु के शरीर भार के अनुसार देने पर उसकी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति कर देता हो कहलाता है। तो क्या कहलाता है फ्रेंड? वो जीवन निर्वाह आहार, संतुलित आहार, प्रोडक्शन आहार, आदर्श आहार। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संतुलित आहार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन पॉलीसेकेराइड है? तो पॉलीसेकेराइड कौन है फ्रेंड? ग्लूकोज है, स्टार्च है, फ्रक्टोज है या लैक्टोज है। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कि वो क्या हो जाएगा? स्टार्च। स्टार्च क्या है हमारा पॉलीसेकेराइड है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से फास्फोरस का सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है? तो इनमें से फास्फोरस का सर्वोत्तम जो स्रोत है फ्रेंड वो कौन सा है, इन ऑप्शन में से हमने बताना है। तो इस पहला ऑप्शन है सरसों की खली, चने की चुनी, गेहूं की भूसी या फिर मटर का छिलका। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा गेहूं की भूसी। ठीक है फ्रेंड, गेहूं की भूसी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से बहुत अच्छी साइलेज किस फसल से तैयार किया जाता है? तो फ्रेंड ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, ये हमने ऊपर भी पढ़ा था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो जाएगा मक्का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा कि एक दाल वाले हरे चारे में अधिकता होती है। तो एक दाल वाले हरे चारे में किसकी अधिकता होती है? कार्बोहाइड्रेट की, प्रोटीन की, वसा की या उपयुक्त में से कोई नहीं की। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रोटीन की। ठीक है फ्रेंड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल। अठारह हमारा, यदि मूंगफली की खली में सात प्रतिशत नाइट्रोजन यानी कि नाइट्रोजन है तो कच्ची प्रोटीन की गणना कीजिए।
राइट आंसर।
तो फ्रेंड इसका जो आंसर हो जाएगा वो हमें सूत्र लगा के निकालना पड़ेगा, तो वो आएगा forty three point seven five प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका उपयोग अरोमंथी पशु नहीं कर सकते? तो फ्रेंड अरोमंथी पशु प्रयोग नहीं कर सकते, तो कौन सी वो ऐसी चीज़ है? तो फ्रेंड वो होता है हमारा खीरा, खड़िया, खमीर या फिर यूरिया। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यूरिया इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक अच्छी हे में अधिकतम नमी की मात्रा होती है। तो एक अच्छी हे में फ्रेंड जो अधिकतम नमी की मात्रा होती है वो कितनी होती है? बारह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या फिर तीस प्रतिशत। तो फ्रेंड वो होती है पूरी की पूरी अट्ठारह प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, पशु शरीर में कार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण के फलस्वरूप जो जल उत्पन्न होता है उसको कहते हैं। तो फ्रेंड उसको जो बोलते हैं हम कठोर जल बोलते हैं, खनिज जल बोलते हैं, प्रदूषित जल बोलते हैं या उपापचयी जल बोलते हैं। तो फ्रेंड उसको बोलते हैं हम उपापचयी जल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, यानी कि ट्वेंटी टू, निम्न में से कौन सा पशु खाद्य फास्फोरस का सर्वोत्तम स्रोत है? खाद्य फास्फोरस का जो सर्वोत्तम स्रोत है फ्रेंड वो कौन सा है? तिल की खल है, रक्त चूर्ण है, गेहूं की भूसी है या फिर मूंगफली की खली है। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गेहूं की भूसी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा ट्वेंटी थ्री, मिल्क क्वीन के नाम से प्रसिद्ध बकरी की नस्ल है। मिल्क क्वीन किस बकरी की नस्ल को कहते हैं? सानेन को, टोडनबर्ग को, एलियाइस को, एल यू को, न्यू बिन को। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सानेन को। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भैंस की कौन सी नस्ल के दूध में सर्वाधिक वसा होती है? तो फ्रेंड भैंस की कौन सी नस्ल के दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? तो सर्वाधिक वसा किसमें पाई जाती है फ्रेंड? ऑप्शन नंबर ए है मुर्रा में, भदावरी में, जाफराबादी में या फिर सूरती में। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B Bhadawari. Friend जो भैंस कम दूध देगी उसके दूध में वसा ज़्यादा होगा, और जो भैंस अधिक दूध देगी जैसे कि मुर्रा भैंस बहुत अधिक दूध देती है तो उसके दूध में वसा बहुत कम पाई जाती है। ठीक है फ्रेंड, तो इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा हमारा भदावरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भैंस में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड भैंस में जो गुणसूत्र की संख्या होती है वो कितनी होती है? ऑप्शन नंबर ए है फोर्टी फाइव, फिफ्टी, सिक्सटी या सेवेंटी फोर। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा वो हो जाएगा फिफ्टी। तो फ्रेंड हमारी इस सीरीज़ का ये पार्ट थर्ड आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फ्रेंड एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि देखिए अभी बहुत सारे लोग आप में से ही हो सकता है आपने U K triple S S C की जो और भी भर्तियाँ निकली हैं, सात सौ छियालीस पोस्ट निकली हैं, अमीन की, सहायक की, कस, कनिष्ठ सहायक, टैक्स कलेक्टर, तो इनके भी हो सकता है फॉर्म फिल किए हों, तो इनकी भी तैयारी फ्रेंड मैं एक जुलाई से एक newseries लेकर आने वाला हूं। तो फ्रेंड आप हमारे चैनल तक बने रहिएगा और इन वीडियो का लाभ उठाते रहिएगा। तो फ्रेंड मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck guys, thank you.